दोस्तों, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इस nft की कीमत 1.1 एथेरियम है। इसके अलावा इस nft की कीमत 1.4694 जो है वो एथेरियम है। इसके अलावा इस nft की कीमत भी आप चेक कर सकते हैं। और अगर हम एक एथेरियम को यूएसडी में कन्वर्ट करें तो यह तकरीबन उनतीस सौ सैंतीस डॉलर बनती है, यानी एक एथेरियम के उनतीस सौ सैंतीस डॉलर। तो अब आप अंदाजा लगाइए कि आप अपनी एक nft को जो है वो सेल करके यहाँ पे कितनी अर्निंग कर सकते हैं। यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं कि इस बंदे ने अपनी सेल्फीज को जो है वो nft पे लगाया हुआ है और यहाँ पे आप इसकी प्राइस चेक कर सकते हैं कि एक nft की यहाँ पे प्राइस है 0.13 एथेरियम। यहाँ पे अगर हम 0.13 को जो है वो एथेरियम में कन्वर्ट करें तो ये तकरीबन बनते हैं, आप चेक कर सकते हैं तीन सौ इक्यासी डॉलर। यहाँ पे आप, आप अंदाजा लगा लीजिए कि यहाँ पे कुछ भी सेल हो रहा है। यहाँ पे आप कोई भी चीज सेल करके जो है वो इजीली यहाँ से एक अच्छी खासी अर्निंग को जनरेट कर पाएंगे। दोस्तों, इस 12 साल के बच्चे ने सिर्फ 2 महीनों में nft से कमाए 4 लाख डॉलर। अब ये nft है क्या और आप भी nft से अर्निंग कर सकते हैं? जी हाँ जनाब, आप भी nft से जो है वो लाखों रुपए तक की अर्निंग कर सकते हैं। कैसे करनी है इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो ओके दोस्तों, हम आ चुके हैं वेबसाइट पर। इस वेबसाइट का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। जैसे आप लिंक पे क्लिक करेंगे तो डायरेक्टली आप इस वेबसाइट पे पहुंच जाएंगे। यहाँ पे नीचे आपको क्रिएट का ऑप्शन नजर आएगा, तो आपने सिंपली क्रिएट पे क्लिक करना है। जैसे ही आप क्रिएट पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरह से मुख्तलिफ वॉलेट्स आ जाएंगे। यहाँ पे आप इन वॉलेट्स को चेक कर सकते हैं और इनमें से आप किसी भी जो है वो वॉलेट को यूज कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे जो है वो मेटा मास्क को यह है वो पॉपुलर बता रहा है, तो आपने सिंपली यहाँ से मेटा मास्क को चूज करना है। उसके बाद यहाँ पे नीचे आपको ऑप्शन आएगा इंस्टॉल मेटा मास्क फॉर क्रोम, तो आपने सिंपली इसके ऊपर क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपकी एक्सटेंशन आपके सामने आ जाएगी, तो आपने सिंपली यहाँ पे ऐड टू क्रोम पे क्लिक कर देना है और उसके बाद यहाँ पे आपने ऐड एक्सटेंशन पे क्लिक करना है। तो दोस्तों यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं कि मेटा मास्क जो है वो ऐड हो चुका है। अब यहाँ पे आपको नीचे गेट स्टार्टेड का ऑप्शन आएगा, तो आपने सिंपली गेट स्टार्टेड पे क्लिक करना है और उसके बाद यहाँ पे आपने क्रिएट अ वॉलेट पे क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करेंगे उसके बाद यहाँ पे नीचे आपने I agree पे क्लिक करना है और I agree पे क्लिक करने के बाद यहाँ से वो आपसे एक पासवर्ड मांगेगा। ये पासवर्ड आपने बड़े ध्यान से लगाना है, क्योंकि ये पासवर्ड अगर आपको भूल जाता है तो आपके इस वॉलेट में जितने भी आपके पैसे होंगे वो आपको कभी भी नहीं मिल पाएंगे और यहाँ पे जो है वो आपको पासवर्ड रीसेट करने का भी ऑप्शन नहीं मिलता। तो इसलिए यहाँ पे आप जो भी पासवर्ड लगाएं वो आप याद रखें। पासवर्ड को सेट करने के बाद सिंपली आपने यहाँ पे I have read and agree पे क्लिक करके यहाँ पे क्रिएट पे क्लिक कर देना है। जैसे आप क्रिएट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं कि हमारा जो है वो वॉलेट क्रिएट हो चुका है। तो सिंपली आपने यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करना है। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको click here to reveal secret words का ऑप्शन आएगा, तो आपने सिंपली यहाँ पे क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे कुछ वर्ड्स नजर आएंगे, ये आपके सीक्रेट हैं, इनको जो है वो मैं हाइड कर रहा हूँ। आपने जो है वो इनका एक स्क्रीनशॉट लेकर रख लेना है या इनको जो है वो आपने अपने नोटपैड वगैरह में सेव करके रख लेना है, क्योंकि ये इंपॉर्टेंट है। तो मैं सिंपली यहाँ पे इसको जो है वो सेव कर लेता हूँ। उसके बाद सिंपली आपने यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करना है। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद आपके सामने वो तमाम सीक्रेट वर्ड्स आ जाएंगे, उनको आपने जो है वो उस तरतीब से यहाँ पे सेलेक्ट करना है जो तरतीब आपको पीछे दिखाई गई है। तो आपने सिंपली अपनी उसी तरतीब को देख के यहाँ पे जो है वो इन तमाम सीक्रेट वर्ड्स को जो है वो सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे नीचे आपने कंफर्म पे क्लिक करना है। कंफर्म पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपने ऑल डाउन पे क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपका वॉलेट जो है वो क्रिएट हो जाएगा। यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं कि आपको यहाँ पे आपकी अर्निंग नजर आएगी। अब यहाँ पे आपने अपनी nft को क्रिएट कैसे करना है और कैसे अपलोड करना है वो मैं आपको बताता हूँ। nft को क्रिएट करने के लिए दोबारा आपने यहाँ पे कनेक्ट योर वॉलेट वाले ऑप्शन पे आकर यहाँ पे मेटामास्क को चूज करना है। जैसे आप चूज करेंगे तो यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं कि हमारा जो है वो वॉलेट यहाँ पे कनेक्ट हो रहा है। तो सिंपली आपने यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करना है। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपने कनेक्ट पे क्लिक कर देना है। जैसे आप कनेक्ट पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने यहाँ पे साइन का ऑप्शन नजर आएगा। तो आपने सिंपली यहाँ पे साइन पे क्लिक करना है। जैसे आप साइन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं कि हमारा जो है वो वॉलेट यहाँ पे कनेक्ट हो चुका है। यहाँ पे अब हम जो है वो अपनी nft को जो है वो अपलोड करेंगे। nft को अपलोड करने से पहले हमें nft को बनाना पड़ेगा। बनाने के लिए सिंपली आपको जो है वो एक और वेबसाइट को विजिट करना पड़ेगा। तो आपको इस वेबसाइट का लिंक भी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, बी फंकी डॉट कॉम। तो इस पे आके जो है वो अपनी nft क्रिएट कर सकते हैं। उसके लिए सिंपली सबसे पहले यहाँ पे आपने गेट स्टार्टेड पे क्लिक करना है। गेट स्टार्टेड पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे एडिट अ फोटो पे आपने क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको ओपन का ऑप्शन रहेगा। ओपन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपने कंप्यूटर को सिलेक्ट करना है। कंप्यूटर को सिलेक्ट करने के बाद यहाँ से आपने उस इमेज को सिलेक्ट कर लेना है जिस इमेज का आप nft क्रिएट करना चाहते हैं। जैसे मैं यहाँ पे जो है वो अपनी इस इमेज को सिलेक्ट करता हूँ। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं कि हमारी इमेज यहाँ पे आ चुकी है। अब यहाँ पे आपने इसका nft कैसे क्रिएट करना है। nft क्रिएट करने के लिए सिंपली आपको यहाँ पे जो है वो आर्ट्स का ऑप्शन रहेगा। तो आपने सिंपली आर्ट्स पे क्लिक करना है। आर्ट्स पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको मुख्तलिफ किस्म के जो है वो इफेक्ट्स देखने को मिल रहे हैं। तो सिंपली यहाँ पे आपने ऑयल पेंटिंग वाले इफेक्ट्स को यहाँ पे चूज कर लेना है। जैसे आप यहाँ पे चूज करेंगे तो यहाँ से आप किसी को भी इजीली चूज कर सकते हैं। तो मैं सिंपली इसको चूज करता हूँ। तो जैसे ही मैं इसको चूज करूंगा तो यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं कि हमारी nft क्रिएट हो चुकी है। तो इस तरीके से आपने जो है वो जिस भी इमेज की nft क्रिएट करनी है तो आपने उस इमेज की यहां से nft क्रिएट कर लेनी है। जैसे ही आप nft क्रिएट करेंगे तो यहाँ पे आपको एक वाटर मार्क नजर आएगा। अब हम इस वाटर मार्क को जो है वो रिमूव करेंगे। रिमूव करने के लिए आपने सिंपली क्या करना है, यहां से इसका स्क्रीनशॉट ले लेना है। स्क्रीनशॉट लेने के बाद आपने सिंपली यहां से न्यू टैब को ओपन करना है और यहाँ पे आपने सर्च कर लेना है क्रॉप इमेज ऑनलाइन। तो आपने सिंपली जैसे सर्च करेंगे क्रॉप इमेज ऑनलाइन तो आपको यहाँ पे मुख्तलिफ वेबसाइट नजर आ जाएगी। यहाँ पे आप किसी भी वेबसाइट को ओपन कर सकते हैं। ओपन करने के बाद आपने सिंपली यहाँ से आपने उस इमेज को सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद आप अपने उस इमेज को जो है वो यहाँ से इजीली क्रॉप कर सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पे अपने इस इमेज को यहाँ पे अपलोड करता हूँ। अपलोड करने के बाद आपको यहाँ पे क्रॉप करके दिखाता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं कि हमारा इमेज यहाँ पे अपलोड हो चुका है। अब मैं यहाँ पे आपके सामने इसको क्रॉप करता हूँ। आपने यहाँ से जितना हिस्सा आपके सामने होगा वाटर मार्क वाला आपने उसको रिमूव कर देना है और बाकी जो हिस्सा आपके सामने आएगा उसको आपने रख लेना है, उसको आपने जो है वो सेव कर लेना है। तो दोस्तों यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं कि मैंने इसको क्रॉप कर लिया। क्रॉप करने के बाद सिंपली आपने क्रॉप इमेज वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है।
जैसे आप क्रॉप इमेज वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं कि हमारा इमेज जो है वो क्रॉप होके आ चुका है। तो यहाँ पे वो कह रहा है कि डाउनलोड क्रॉप्ड इमेज, तो मैं आपको सिंपली इसके ऊपर क्लिक करूंगा। जैसे क्लिक करूंगा तो आप सिंपली यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं कि ये ऑटोमेटिकली डाउनलोड हो चुका है। तो इस तरीके से आपने यहाँ से इसको ओपन करके चेक कर लेना है। तो दोस्तों यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं कि हमारा इमेज आ चुका है। अब हमने इसको अपलोड कैसे करना है। अपलोड करने के लिए सिंपली आपने पहले वाली वेबसाइट में जाना है, ओपन सी, यहाँ पे आपको ऑप्शन रहेगा क्रिएट एन आइटम का, तो आपने सिंपली यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है अपने उस इमेज को। यहाँ पे आपने क्लिक करके आपने यहाँ पे अपने इमेज को सिलेक्ट करना है। अब आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं कि हमारी nft यहाँ पे आ चुकी है। सिंपली आपने यहाँ पे थोड़ा सा नीचे जाना है और यहाँ पे आपने अपनी nft का नेम लिख देना है। जैसे यहाँ पे आप अपना भी नेम लिख सकते हैं, जैसे एम वारिस, कोई भी आप यहाँ पे अपनी nft का नेम लिख रख सकते हैं। और उसके बाद यहाँ पे आपको एक्सटर्नल लिंक का ऑप्शन नजर आ रहा है, इसको आप छोड़ दें। और उसके बाद डिस्क्रिप्शन में आपने कुछ भी लिख देना है, जैसे आप यहाँ पे लिख सकते हैं this is my first NFT, first NFT. उसके बाद यहाँ पे आपको सिलेक्ट कलेक्शन का ऑप्शन लगा, तो आपने सिंपली यहाँ पे वन इंटर करना है क्योंकि आपकी पहली कलेक्शन है। और उसके बाद यहाँ पे आपको जो है वो नीचे ऑप्शन आएगा अथीरम का, आपने सिंपली इसको जो है वो सिलेक्ट करके यहाँ पे पॉलीगॉन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करेंगे उसके बाद यहाँ पे आपने क्रिएट पे क्लिक करना है। जैसे आप क्रिएट पे क्लिक करेंगे थोड़ा सा आपने यहाँ पे वेट कर लेना है। तो दोस्तों यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं कि हमारी nft जो है वो सक्सेसफुली क्रिएट हो चुकी है। यहाँ पे आप इजीली चेक कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आपने सेल वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे आप सेल वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो वो आपसे पूछेगा कि आप अपनी nft की प्राइस कितनी रखना चाहते हैं। तो मैं सिंपली यहाँ पे एंटर कर देता हूँ ज़ीरो पॉइंट वन फाइव। आप कुछ भी प्राइस रख सकते हैं, चाहे तो आप वन इथेरियम भी रख सकते हैं, टू इथेरियम, जितनी आपका दिल चाहता है। उसके बाद यहाँ पे आपने सेलेक्ट करना है कि आप अपनी nft को कितने दिनों में सेल करना चाहते हैं, सेवन डेज तक सेल करना चाहते हैं, या इसके अलावा यहाँ पे आपको और भी ऑप्शन नजर आ रहे हैं, सेवन डेज, ट्वेंटी एट डेज, तो आप यहाँ पे वो सिलेक्ट कर सकते हैं। डेट आपने सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आपने कंप्लीट लिस्टिंग वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप कंप्लीट लिस्टिंग वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो उसके बाद यहाँ पे आपने अनलॉक वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप अनलॉक वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप थोड़ा सा वेट कर लीजिए, क्योंकि आपने दोबारा जो है वो अपने वॉलेट को यहाँ पे कनेक्ट करना है। तो सिंपली आपने यहाँ पे साइन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, तो आपकी nft जो है वो सक्सेसफुली क्रिएट हो जाएगी। अब जो है वो आपकी nft सेल पे लग जाएगी। तो जैसे ही आपकी nft सेल होगी तो उसकी प्राइस आपके वॉलेट में जो है वो ऑटोमेटिकली ऐड कर दी जाएगी यहाँ पे। तो यहाँ से आप इजीली सेंड पे क्लिक करके अपने पैसों को विड्रॉ करा सकेंगे। दोस्तों आज की वीडियो के रिलेटेड अगर आपके माइंड में कोई भी क्वेश्चन है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। और इस तरह की मजीद इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल waris tech को भी जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं एक न्यू वीडियो के साथ, तब तक के लिए खुदा हाफिज।